तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपके यहाँ सैमसंग का A30s या सैमसंग का कोई सा ही मोबाइल हो जिसमें वन you आई होता है, उसके अंदर मोबाइल की अगर आप सेटिंग में जाएंगे, वहां पर आपको एक डिस्प्ले सेटिंग की ऑप्शन मिलता है, डिस्प्ले ऑप्शन मिलता है। अगर उसमें जाएंगे तो आपको एक नीचे फीचर मिलता है जिसका नाम है होम स्क्रीन या होम स्क्रीन करके एक ऑप्शन मिलता है। तो दोस्तों उसके अंदर बहुत सारे फीचर्स होते हैं, तो आज मैं आपको उन्हीं फीचर्स के बारे में बताने वाला हूँ, कैसे आप उन फीचर्स को यूज़ कर पाएंगे और क्या-क्या आपको उन फीचर्स से क्या आपको फायदे होने वाले हैं, एक्चुअल में उनका यूजेस होता क्या है, तो वो बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ये हम समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या होगा, सबसे पहले जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग में। सेटिंग में जाएंगे तो आप नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको मिलेगा एक डिस्प्ले का जो ऑप्शन मिल रहा है, डिस्प्ले वाला आराम से आपको उस पर क्लिक करना है। वहाँ पर आप नीचे की तरफ आएंगे तो आपको यहाँ पर मिलेगा होम स्क्रीन का। आप नीचे देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है customise the home screen layout and features. तो यहाँ यहाँ पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर होम स्क्रीन लेआउट का। आप देख रहे हैं सबसे ऊपर होम स्क्रीन लेआउट का। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ डेमो दिख रहा होगा कि आपका होम स्क्रीन अभी आपको ऐसा दिख रहा है। और अगर आप नीचे देखेंगे होम स्क्रीन ओनली पे, तो अब होगा क्या, अभी यहाँ होम स्क्रीन आपको मैं दोनों के अंतर बता देता हूँ। पहले तो अगर आप यहाँ देखेंगे, अगर होम स्क्रीन पे यहाँ पर आप देख रहे हैं, अगर आपको कोई ऐप लेना हो, अगर किसी ऐप को मतलब आपके सारे ऐप्स देखना हो तो आपको यहाँ ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे तो सारी ऐप आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, तो आपको किसी बटन पर क्लिक नहीं करना पड़ेगा। और अगर आप यहाँ दूसरे वाला जो ऑप्शन है यहाँ पर होम स्क्रीन के अंदर आप जाएंगे यहाँ पर, तो सबसे ऊपर होम स्क्रीन लेआउट में जाएंगे तो यहाँ पर जो नीचे मिल रहा है आपको होम स्क्रीन ओनली पे, आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे इसको कर देंगे अप्लाई। अप्लाई करने के बाद अगर आप यहाँ बाहर आएंगे तो आपको यहाँ ऐसा ऑप्शन मिलने वाला है, सारी ऐप यहाँ पर नीचे आ गई हैं बाहर की तरफ। अब ये पूरी होम स्क्रीन पे ही आ गई हैं सारी ऐप, आपको यहाँ पर कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सारी ऐप आपको यहीं मिल जाएंगी जैसे आपको दूसरे मोबाइल्स में होता है। तो ये ऊपर भी करेंगे तो कुछ नहीं होगा, तो ये सारी ऐप आपकी यहीं पर इंस्टॉल हो गई, मतलब यहीं पर मेन स्क्रीन पे आ गई है, आपको बार बार ऐप्स की स्क्रीन पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये रहता है। अगर आपको वापस वैसा करना है, बाय डिफ़ॉल्ट वो होम स्क्रीन एंड ऐप वाले ऑप्शन पे रहता है। अगर आप जाएंगे वापस यहाँ पर होम स्क्रीन पे तो ये बाय डिफ़ॉल्ट पे रहता है होम एंड ऐप स्क्रीन पे, आपको यहाँ वापस कर देंगे तो वापस जैसे पहले था वो वैसा हो जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ सारी ऐप हट जाएंगी पूरी, अब मेरी यहाँ पर वापस आ गई है। तो फर्स्ट ऑप्शन तो ये हो गया। उसके नीचे की तरफ आएंगे दोस्तों हम होम स्क्रीन में जाने के बाद, तो दूसरे ही नीचे की तरफ आएंगे होम स्क्रीन ग्रिड का ऑप्शन। यहाँ पर होता क्या है दोस्तों, होम स्क्रीन ग्रिड, आप यहाँ देखेंगे एक लाइन पे कितनी ऐप आती हैं। अभी बाय डिफ़ॉल्ट फोर इंटू फाइव का रेशियो सेट है, आप देख रहे हैं एक दो तीन चार दिख रही हैं ऐप, और ऊपर से नीचे तक मतलब पोर्ट्रेट मोड पे पाँच आएंगी ऐप और ऐसे में लैंडस्केप में चार आएंगी। मतलब कैसे, अगर मैं यहाँ पर फोर इंटू सिक्स कर दूंगा तो यहाँ पर छः रो हो जाएंगे, और फाइव इंटू फाइव कर दूंगा तो यहाँ आप देख रहे हैं एक अलग से ऐप के लिए जगह बन गई है। फाइव इंटू ऐप मतलब एक पेज पे ट्वेंटी फाइव ऐप्स आ जाएंगी, और यहाँ पर आपको लास्ट में मिलेगा फाइव इंटू सिक्स वाला ऑप्शन। तो ये इसलिए होता है। अगर आपको लगता है कि आपको और छोटी ऐप करनी है तो आप उसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं और सारी ऐप आपकी एक ही पेज पे वहाँ भी आ जाएंगी।
ये इसलिए होता है। उसके नीचे आएंगे आपको ऐप स्क्रीन का मिलेगा। अब ये जो ऐप स्क्रीन होती है उसके लिए था, वो Home Screen के लिए दिया, ये ऐप स्क्रीन के लिए था। तो यहाँ पर भी आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। लेआउट सेम वही लिया हुआ है, four into five, four into six, five into five and five into six का, जो कि मैंने यहाँ पर फाइव इंटू फाइव का लिया रखा है। अगर मैं यहाँ पर फाइव इंटू सिक्स कर दूंगा तो आप ये देख रहे हैं फाइव इंटू सिक्स हो चुका है। बाय डिफ़ॉल्ट मैंने फाइव इंटू फाइव लेकर, सॉरी फोर इंटू फाइव था मेरा, ऐसा था। अगर अब मैं फाइव इंटू फाइव कर दूंगा तो ऐसे ऐप्स आ जाएंगे, और अगर फाइव इंटू सिक्स कर दूंगा तो पूरे ऐप्स ऐसे आ जाएंगे। तो ये इसलिए होता है। अगर मैंने यह कर दिया, इसके बाद करूँगा सेव। अब यहाँ जाऊँगा बाहर, आप देखेंगे एक ऐप, एक ऐप, एक लाइन पे मेरी छः ऐप आ गई हैं और एक पेज पे पांच आ सकते हैं, क्योंकि ऐप्स पूरे कस्टमाइज़ हो चुकी हैं इसलिए यहाँ से हट गई हैं। बाकी अब मैं नीचे जितनी भी ऐप करने जाऊँ देख रहे हैं पूरी कस्टमाइज़ हो चुकी है। तो ये इसलिए होता है ऐप ग्रिड वाला ऑप्शन। उसके नीचे अगर आप आएंगे यहाँ पर ऐप बटन वाला जो ऑप्शन मिल रहा है आपको, यहाँ पर अगर आप क्लिक करेंगे तो होगा क्या, यहाँ पर आपको एक स्पेशली बटन मिल जाएगा। जैसे मैं ऊपर करके ऐप खोल रहा था, यहाँ ऊपर करके भी ऐप खोल सकते हैं, और चाहे तो आप इस पर क्लिक करके भी यहाँ पर ऐप को खोल पाएंगे। तो ये इसलिए अगर आपको चाहिए कि पहले वाले मोबाइल में आपको ऐप मेन्यू खोलने के लिए, तो आप यहाँ पर इसको यूज़ कर सकते हैं। तो जैसा कि दोस्तों मैंने बताया आपको ऐप आइकन बगेज में होता क्या है दोस्तों, अगर आप इस ऑप्शन में जाएंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे बाय डिफॉल्ट ये नंबर पे क्लिक है और उसके नीचे डॉट का ऑप्शन आपको मिल रहा होगा। तो ये होता क्या है दोस्तों, अगर आप जाएंगे यहाँ पर, आप कोई सी नोटिफिकेशन में जाएंगे, देखिए कोई भी ऐप में जाएंगे, आप देख रहे हैं यहाँ मेरा दिख रहा है पेंडिंग ऐप में प्ले स्टोर में छः ऐप, यहाँ पर जाएंगे कोई भी नोटिफिकेशन आप पेंडिंग है वहाँ पर आप देख रहे हैं नंबर इसमें दिख रहे हैं आपको, यहाँ देख रहे हैं यूट्यूब पे, क्रोम पे या जीमेल पे आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर आपकी पेंडिंग नोटिफिकेशन है जो कि काउंटिंग के फॉर्म में आपको दिख रही है। आप देख सकते हैं दोस्तों, जो कि काउंटिंग के फॉर्म में आपको दिख रही है। आप किसी भी ऐप में जाएंगे तो आपको ये हर ऐप में आपको दिखने वाला है। तो एक्चुअल में होता क्या है दोस्तों, ये देखिए आप दिख रहा होगा आपको नंबर में दिख रहे हैं। तो उसके बाद अगर आप यहाँ पर जाएंगे इस नोट इस वाले ऑप्शन में, इस ऑप्शन में जाने के बाद ऐप बगेज में जाने के बाद ऐप आइकन बगेज में आप इसको कर देंगे डॉट, तो आप होगा क्या, जहाँ पर आपको नंबरिंग दिख रही थी अब वहाँ पर आप देखेंगे आपको सिर्फ डॉट दिख रहे हैं। आप देख रहे हैं डॉट दिख रहे हैं, जो भी पेंडिंग थे जहाँ जहाँ आपको सिंपल डॉट था दिख रहा है कि आपको नंबर इरिटेट करते हैं बार बार, तो आप इसको ऑन कर सकते हैं। वहाँ पर आपको सिर्फ डॉट का ऑप्शन दिखेगा नंबर की जगह, तो ये इसलिए होता है। उसके नीचे आएंगे आपको मिल रहा है लॉक Home Screen Layout. तो दोस्तों इसमें होता क्या है दोस्तों मैं बता देता हूँ। अगर आप यहाँ पर आएंगे Home Screen पे, आप कोई भी ऐप पे क्लिक करके रखेंगे तो यहाँ पर आप देख रहे हैं आपको एड टू होम वाला ऑप्शन मिल रहा है और वहाँ पर आप इजीली कोई सी भी ऐप को होम पे लगा सकते हैं, Home Screen पे लगा सकते हैं। बट अगर आप इस ऑप्शन को ऑन कर देंगे लॉक Home Screen Layout को, अब क्या होगा, अगर आप, आप किसी ऐप को लगाना चाहेंगे वहाँ पर जाके तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ दिख रहे हैं कि ऑप्शन पे हाईलाइट ही नहीं हो रहा। अगर आप क्लिक कर देंगे तो नीचे लिखा जाएगा home screen layout is locked. तो ये इसलिए होता है, ये अगर आपको Home Screen बार बार सारी ऐप्स इरिटेट करती है तो आप उसको लगा सकते हैं। और दूसरा तरीका Home Screen Settings में जाने का, आप इस पर थोड़ी देर दबा के रखेंगे, नीचे आएंगे Home Screen Settings आपको यहाँ मिल जाएगी।
तो आप इसको हटा सकते हैं। तो ये वाला जो ऑप्शन है ये add apps to home screen, ये बिल्कुल अपोजिट है लॉक स्क्रीन के लेआउट के। अगर आप कोई भी ऐप प्ले स्टोर से डाउनलोड करते हैं तो by default automatic home screen पे चली जाएगी, तो ये इसलिए होता है। उसके बाद दोस्तों ये वाला जो ऑप्शन है स्वाइप डाउन फॉर नोटिफिकेशन वाला, ये जो कि बहुत अच्छा फीचर लगता है मुझे। इसमें होता क्या दोस्तों, अगर आप बैक की तरफ आएंगे, यहाँ पर अगर आप देखेंगे फिंगर कहीं भी नीचे की तरफ करेंगे तो नोटिफिकेशन पूरा नीचे आ जाएगी, आपकी नोटिफिकेशन विंडो आप देख सकते हैं कितनी ईजी तरह। बट अगर आप उस ऑप्शन को बंद कर देंगे तो उस ऑप्शन पे जाने के लिए वापस आप उसको दबा के रखिए, Home Screen Settings में जाइए। तो अगर आप इस ऑप्शन को swipe down pattern notification panel को ऑफ कर देंगे तो होगा क्या दोस्तों, अगर आप, आप नीचे करेंगे तो सिर्फ ऐप्स खुलेंगी, नोटिफिकेशन नहीं आएगा। तो जो कि मुझे अच्छा नहीं लगता, मुझे वही वाला सेटिंग बहुत अच्छी लगती है। तो आप इसको करने के लिए आपको वापस यहाँ पर Home Screen Settings में जाना है। Home Screen Settings में जाने के बाद आपको उसको ऑन करके रखना है। उसके बाद जो कि नीचे मिलता है आपको रोटेट टू लैंडस्केप मोड का ऑप्शन आप देख रहे हैं। इसमें होता क्या है दोस्तों, अगर आप इसको ऑफ कर देंगे तो अगर, अगर आप मोबाइल को अगर रोटेट मोड पे भी डाल लेंगे और मोबाइल को रोटेट करेंगे तो Home Screen कभी रोटेट नहीं होती। आप देख सकते हो रोटेट नहीं हो रही है, तो Home Screen कभी रोटेट नहीं होती, आप देख सकते हैं रोटेट नहीं हो रही है। बट अगर आप इस ऑप्शन को ऑन करेंगे तो आप अपने मोबाइल को टैब की तरह यूज़ कर सकते हैं और Home Screen को पूरी तरह आप रोटेट कर सकते हैं। आप देखिएगा, अब मैंने उसको Home Screen पे आ गया हूँ। अब आप देख रहे हैं Home Screen पूरी तरह से रोटेट हो गई है, आप देख सकते हैं पूरी रोटेट हो गई, आप इसको ईजिली चला सकते हैं। तो ये ऑप्शन इसलिए होता है। उसके बाद जो कि लास्ट ऑप्शन आपको मिल रहा है यहाँ पर Home Screen Settings में आपको लास्ट ऑप्शन मिल रहा है Hide apps वाला ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। आप जैसे ही इस पर जाएंगे यहाँ पर आप, आपको सारी ऐप्स दिख जाएंगी। आपको किसी भी ऐप पर क्लिक करना है। ऐप ऐप पर क्लिक करने के बाद आपको दिख रहा होगा हिडन ऐप पे चले आएगा। आपको यहाँ से उसको डन कर देना है। डन कर देंगे तो ये हाइड हो जाएगी ऐप। वापस शो करने के लिए आपको वापस Hide apps में जाना है और उसको वहाँ से माइनस कर देंगे तो आपकी ऐप शो होने लगेगी। तो ये ऐसे ये काम करता है। तो बहुत अच्छा फीचर है दोस्तों। उम्मीद है आपको मेरी ये फीचर पसंद आए होंगे। तो thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो please like share and comment जरूर करें। और अभी तक आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe करना ना भूलें और मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।